नमस्कार, Political Baba में आपका स्वागत है। मैं हूं मनोरंजन भारती। आज चर्चा करेंगे Karnataka का किंग कौन और क्यों हो रही है मुख्यमंत्री के नाम की घोषणा करने में कांग्रेस को। दरअसल कहानी जो है वो थोड़ा सा पेचीदा होता जा रहा है। वजह यह है कि ऐसा लग रहा था कि शिवकुमार जो है वो मान जाएंगे और Siddaramaiah जो है वो मुख्यमंत्री पद के लिए उनके नाम की आज घोषणा हो जाएगी, लेकिन ऐसा हो ना सका। कहा गया कि जो विधायकों ने जो वोट डाले हैं, जो विधान मंडल की जो बैठक हुई बेंगलुरु में, जिसमें एक एक विधायकों को कहा गया कि आप अपना वोट डालें और वो वोट का बक्सा जो है दिल्ली लाया गया, उसके आंकड़े भी अब आ, सामने आ गए हैं। कहा गया है कि पचासी वोट जो हैं वो Siddaramaiah के पक्ष में हैं, पैंतालीस वोट जो हैं वो शिवकुमार के पक्ष में हैं और छः वोट ऐसे हैं जिसके बारे में कहा गया है कि छः विधायकों ने कहा कि जो भी आला कमान फैसला करेगा वो उनके साथ रहेंगे। ये सूत्रों के हवाले से खबर है। यानी ये बात यदि सच है तो जितने विधायक DK Shivakumar को मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं, करीब करीब उससे दोगुना और उससे थोड़ा सा कम विधायक जो है Siddaramaiah के पास है। इसका मतलब ये है कि कांग्रेस विधायक दल में अधिकतर विधायक जो कहें वो Siddaramaiah के पक्ष में है। तो फिर Siddaramaiah के नाम की घोषणा क्यों नहीं हो रही है? कहा यह गया कि DK Shivakumar इसके लिए तैयार नहीं है। पहले DK Shivakumar और Siddaramaiah की मुलाकात जो है वो खड़गे साहब से होती है, जो कि कांग्रेस अध्यक्ष हैं। खुद बेंगलुरु जो है वहाँ की राजनीति या कहें Karnataka की राजनीति को अच्छी तरह जानते हैं, नौ बार के विधायक रह चुके हैं। ये भी बात बात कही गई कि DK Shivakumar ने खड़गे साहब को कहा कि जब 2013 में आपके चीफ मिनिस्टर बनने का मौका आया था उस वक्त भी Siddaramaiah मुख्यमंत्री बन गए थे और आप मुख्यमंत्री नहीं बने थे। ये भी एक सच्चाई है कि खड़गे साहब मुख्यमंत्री बनते बनते रह गए थे। लेकिन अब आगे की बात यदि करें तो पेंच कहाँ पे फंसा है? पहला पेंच तो ये फंसा है कि DK Shivakumar मान नहीं रहे हैं कि वो Siddaramaiah चीफ मिनिस्टर बने, लेकिन चूंकि राहुल गांधी चाहते हैं कि Siddaramaiah चीफ मिनिस्टर बने तो इस पर फिर उस पर कोई चर्चा ही नहीं हो सकती है, बात उनकी कोई काट नहीं सकता है। इसलिए जो है कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने कहा कि अब राहुल गांधी या दस जनपद तय करेगा। अब राहुल गांधी Siddaramaiah से मिलते हैं, उसके बाद DK Shivakumar से भी करीब नब्बे मिनट तक उनकी बातचीत होती है। Siddaramaiah राहुल गांधी से मिल के जाते हैं, दिल्ली के जिस पाँच सितारा होटल में ठहरे हैं वहाँ पर विधायक जो है उनके समर्थक लोग और विधायक जो है खुशियाँ मनाने लगते हैं, फूल के गुलदस्ते अंदर जाने लगते हैं और उधर बेंगलुरु में जो है वो पार्टी ऑफिस के बाहर जो है जश्न मनने लगता है, दूध से अभिषेक किया जाता है Siddaramaiah का, ये सब चलता है और करीब करीब ऐसा लगता है कि Siddaramaiah के नाम की घोषणा हो जाएगी, लेकिन ऐसा होता नहीं है। DK Shivakumar फिर से राहुल गांधी के यहाँ जाते हैं, वहाँ पर मीटिंग होती है। कहा जा रहा है कि राहुल गांधी ने उनको उनको कहा है कि आप उप मुख्यमंत्री बनिए क्योंकि हमने तय किया है और विधायकों ने तय किया है। विधायक के अधिकतर वोट जो है Siddaramaiah के पास हैं। अब क्या DK Shivakumar डिप्टी CM बनने के लिए तैयार होंगे या नहीं होंगे? यहाँ पे एक और खबर जो है वो आती है। वो खबर ये है कि DK Shivakumar यदि चीफ उप मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं तो वो नहीं चाहेंगे कि कोई और उप उप मुख्यमंत्री हो। लेकिन चूंकि कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे साहब खुद Karnataka से हैं, दलित हैं, इसलिए वो चाहते हैं कि दो उप मुख्यमंत्री हो, यानी दो डिप्टी CM हो, एक तो DK Shivakumar हो और दूसरा जो है जी परमेश्वर का नाम आता है, जो कि वो प्रमुख नेता हैं, दलित समुदाय से आते हैं। और खड़गे साहब के नाम के हवाले से ये खबर आती है कि उनका मानना है कि दो चीफ मिनिस्टर होना चाहिए। जो कांग्रेस का ओरिजिनल प्लान ये था कि एक चीफ मिनिस्टर होगा लेकिन तीन डिप्टी CM होंगे, एक लिंगायत समुदाय से होगा जिसमें पाटिल का नाम है, एक जो है वोक्कालिगा समुदाय से होगा जिसमें कि DK Shivakumar का नाम है, और एक दलित समुदाय से होगा जिसमें कि जी परमेश्वर का नाम है। लेकिन अब मामला दो डिप्टी CM पे आकर टिक गया है। कहा यह जा रहा है कि जो DK Shivakumar है वो इसके लिए तैयार नहीं दिख रहे हैं। उनका कहना है कि एक ही डिप्टी CM होना चाहिए। बात यहाँ पे आकर के रुक गई है। एक बार फिर से मीटिंग का दौर चल रहा है। इसी बीच जो है वो Karnataka के जो इंचार्ज हैं रणदीप सुरजेवाला, वो बाहर आते हैं और वो कहते हैं कि जो कुछ भी खबरें मीडिया में चल रही है वो सब गलत है, ये कयास लगाए जा रहे हैं, आप तुक्केबाजी मत कीजिए। अभी जो है हम चर्चा कर रहे हैं और आज रात तक या फिर कल कल तक हम इस मामले पर पहुंचेंगे कि इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि कौन सीएम बनता है। उधर बेंगलुरु में एक स्टेडियम में जो है वो टेंट कुर्सियां लगनी शुरू हो जाती है। कहा जाता है, जब वहाँ पे लोगों से पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि नहीं, हमें कहा गया कि आप तैयारी कीजिए, कल ही शपथ ग्रहण होगा, यानी गुरुवार को शपथ ग्रहण होगा। बाद में जब दिल्ली से ये खबर जाती है कि नहीं अभी मामला थोड़ा ठंडा हो गया है, तो वहाँ भी काम होना बंद बंद हो जाता है। अब कहा जा रहा है कि शपथ ग्रहण जो है वो शनिवार को होगा और एक बड़ा समारोह समारोह होगा जिसमें विपक्ष के सभी नेताओं को, जो प्रमुख नेता हैं या विपक्ष के जितने भी चीफ मिनिस्टर हैं, उनको बुलाया जाएगा और एक शो ऑफ स्ट्रेंथ होगा, एक, एक तरह से शक्ति परीक्षण होगा, क्योंकि कांग्रेस चाहती है कि Karnataka के विजय को बड़े स्तर पर सेलिब्रेट किया जाए और एक सभी को दिखाया जाए कि इसी के बहाने, Karnataka के बहाने एक नया राजनीतिक ध्रुवीकरण जो है वो देश में किया जा सकता है 2024 के लोकसभा चुनाव के पहले। लेकिन ये सब करने के पहले कांग्रेस को अपना मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री तय तय करना है। मुख्यमंत्री के रूप में Siddaramaiah के ना के नाम का नाम जो है वो सबसे आगे है, वो दौड़ में सबसे आगे चल रहे हैं, विधायक भी उनके साथ है। डिप्टी CM के रूप में भी करीब करीब DK Shivakumar का नाम तय है। लेकिन अब ये देखते हैं कि DK Shivakumar केवल अकेले उप मुख्यमंत्री होते हैं, क्योंकि उनका कहना है कि वो उनको अकेले बनाया जाए, साथ में उनके समर्थक विधायकों को भी अच्छा मंत्रिमंडल दिया जाए, उन्हें भी एक अच्छा अच्छा मंत्रिमंडल में जो है मंत्रालय दिया जाए। हो सकता है वो गृह मंत्रालय की मांग करें, वित्त मंत्रालय की मांग करें। हालांकि यदि हम Siddaramaiah की बात करते हैं तो तेरह बजट पेश करने का उन्होंने रिकॉर्ड किया हुआ है, तो वो फाइनेंस को जानते हैं तो वो शायद वित्त मंत्रालय अपने पास रखें। लेकिन अभी भी जो है थोड़ा सा सस्पेंस Karnataka के भावी मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री को लेकर के बना हुआ है। लेकिन ये माना जाता है कि अगले 24 घंटे या आज की रात या कल दिन तक ये बात साफ हो जाएगी कि Karnataka में कौन सीएम होगा, कौन डिप्टी सीएम होगा। नाम दो ही हैं, Siddaramaiah और DK Shivakumar. इन्हीं में जो है दो नामों में से कोई एक नाम सीएम बनेगा, एक डिप्टी सीएम बनेगा। वैसे मैंने जैसा कहा कि Siddaramaiah दौर में आज भी आगे हैं और शिवकुमार अकेले डिप्टी सीएम बनना चाहते हैं।